हेलो एवरीवन, उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। मैं हूं Arpit from LearnoHub, the free learning platform, जहां पे आप सब पढ़ सकते हैं physics, chemistry, maths, biology for absolutely free at LearnoHub dot com. तो आज हम करेंगे N C E R T class tenth के चैप्टर नंबर फर्स्ट के कुछ सॉल्यूशन, जो कि हमने पिछले वीडियो में फर्स्ट से लेके सिक्स तक करे थे। आज हम करेंगे सेवन से लेके थर्टीन तक। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन से। चलिए देखते हैं कि वो क्या बोल रहा है। वो बोल रहा है write the balance chemical equation for the following reactions. तो हमने पिछले वीडियो में भी कुछ केमिकल इक्वेशंस को बैलेंस करने के कुछ ट्रिक देखे थे। हमने पहले देखा था एक तो सिंपल हम सीधे जब कर रहे थे, दूसरे में क्या कर रहे थे हम हम टेबल बना रहे थे। तो हम इसमें क्या करते हैं, एक में टेबल बनाते हैं, बाकी आपको बोलूंगा मैं करने के लिए, ठीक है। तो चलो हम पहला क्वेश्चन देखते हैं। उसमें क्या है, calcium hydroxide plus carbon dioxide plus, तो क्या दे रहा है ये, गिफ्ट दे रहा है कैल्शियम कार्बोनेट प्लस वाटर। तो अब आपको इसको सिंबॉलिक फॉर्म में लिखने का आना चाहिए कि वही बोलता है ना, हमने पहले देखा था कि स्टेटमेंट को सिंबॉलिक फॉर्म में अगर हम लिखते हैं तो वो केमिकल इक्वेशन होती है, ठीक है। तो अब हम इसको सिंबॉलिक फॉर्म में लिखते हैं, आपको पूरे सिंबल आने चाहिए। एक बार आप ट्राई भी करिएगा घर पे देख के, ठीक है। पीरियोडिक टेबल देखिएगा, उसमें पूरे सिंबल बने हुए हैं, ठीक है, उससे देखिएगा। तो ये क्या कह रहा है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हम शो करते हैं C A O H whole twice से, ठीक है। चलो ये हो गया। अब ये किसके साथ रिएक्शन दे रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ, मतलब सी ओ टू, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो ये क्या दे रहा है, कैल्शियम, यहाँ पे दे रहा है कैल्शियम कार्बोनेट। तो ये क्या है, C A C O three होता है कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है। और एडिशन में दे रहा है ये वाटर, ठीक है। ये हमारी हो गई केमिकल इक्वेशन। अब हमको क्या करना है, हमें ट्राई करना है कि बैलेंस कैसे करें। पहले अगर ये बैलेंस है तो इसको छोड़ देना है, नहीं है तो हम ट्राई करते हैं। चलो देखते हैं कैसा क्या है। पहले इसको टेबल फॉर्म में देखते हैं। एक काम करो, टेबल हम इधर बनाते हैं, ठीक है। यहाँ पे एलिमेंट लिखते थे हम, ठीक है। यहाँ पे लिखते थे अपन कितने रिएक्टेंट है, ठीक। इधर लिखते थे हम प्रोडक्ट में कि प्रोडक्ट साइड कितने एलिमेंट के कितने एलिमेंट प्रेजेंट है। इधर देखो कौन कौन से एलिमेंट है, पहला है कैल्शियम, तो कैल्शियम लिख दिया हमने। और मैंने एक बात और बताया था कि वो हमेशा ही ध्यान रखना, ठीक है, क्या कि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को एकदम लास्ट में बैलेंस करना, ठीक है। अब अगर किसी किसी रिएक्शन में ऑक्सीजन और हाइड्रोजन ही हो तो अब ये मत सोचना कि सर ने तो कहा था कि हम लास्ट में बैलेंस करेंगे, लेकिन अब इसमें क्या कर रहे हैं, इसमें तो है ही वही। तो चलो अब हम देखते हैं, ठीक है। तो उसको फिर बैलेंस कर लेना, फिर मत सोचना कि बाद में करना, नहीं। अभी इसमें देखो, इसमें हम ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को एकदम लास्ट में बैलेंस करेंगे। अब यहाँ पे पहला एलिमेंट क्या, कैल्शियम, ये लिख दिया। अब इसमें दूसरा कोई दिख रहा है क्या, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को छोड़ के? हाँ, हमें कार्बन दिख रहा है, ये देखो कार्बन दिख रहा है हमें, ठीक। अब इसके बाद ऑक्सीजन बचा और एक हाइड्रोजन बचा।
ठीक है, ये दोनों बचे। अब बताओ कितने कितने, रिएक्टेंट साइड पे एक ही कैल्शियम प्रेजेंट है, ये देखो एक कैल्शियम प्रेजेंट है। क्या प्रोडक्ट साइड पे एक है? हाँ एक है इधर, ठीक है, तो कैल्शियम इधर अभी बैलेंस दिख रहा है। अब कार्बन देखो, कार्बन एक है इधर, इधर भी कार्बन एक है, तो ये वन, ये वन, ये भी बैलेंस है, ठीक है, ये दोनों बैलेंस हो गए। अब देखो ऑक्सीजन कितने हैं इधर, ऑक्सीजन एक है, है ना, एक नहीं है एक, ये देखो ये दो दिख रहा है, है। चलो इधर क्या है, ऑक्सीजन इधर दो है, ये है दो, ठीक, ऑक्सीजन हो गए टू, ठीक, ऑक्सीजन टू। हाँ यहाँ पे कितने हैं, यहाँ पे भी टू है, तो यहाँ पे प्लस टू कर दो, ठीक है, ये कितने हो गए टोटल ऑक्सीजन चार। आप इधर आओ, इधर कितने हैं, ये तीन और ये एक, कितने हो गए, ये चार हो गए। थ्री प्लस वन लिखना है इसको, ऐसा मत लिखना, थ्री प्लस वन लिखना है इसको, ठीक है। अब देखो, अब बारी आती है हाइड्रोजन की। हाइड्रोजन कितने इधर, एक है, नहीं है, दो है, ये देखो दो लगा है, ब्रैकेट का मतलब हमेशा होगा दो, ठीक। ये देखो यहाँ पे दो हैं, यहाँ पे कुछ है नहीं है, तो इधर सीधे लिख दो टू, लिख दिया हमने टू। अब यहाँ पे कितने प्रेजेंट है, यहाँ पे टू है। अब देखो कोई कंपाउंड में, इधर देखो रिएक्टेंट साइड देखो और प्रोडक्ट साइड देखो, सारे एलिमेंट इक्वल हैं क्या? कैल्शियम एक है, प्रोडक्ट साइड भी एक है, कार्बन रिएक्टेंट साइड भी एक है, प्रोडक्ट साइड भी एक है, चलो वो भी बैलेंस। ऑक्सीजन चार हैं, उधर भी चार हैं, वो भी बैलेंस। हाइड्रोजन चार दो हैं, वो भी दो हैं, ये भी बैलेंस। तो ये वाली रिएक्शन है, ये बैलेंस रिएक्शन है, ठीक है, बैलेंस रिएक्शन सीधे लिख दे रहा हूँ, बैलेंस रिएक्शन, ठीक है। ये हो गया पहला हमारा रिएक्शन खत्म। ये देखो कैल्शियम एक, कैल्शियम एक, कार्बन एक, कार्बन एक, ऑक्सीजन कितने हैं, इधर दो, इधर दो, हो गए चार, यहाँ पे तीन, वहाँ पे एक, हो गए चार। यहाँ पे कितने हैं देखो, हाइड्रोजन दो है, वहाँ पे भी हाइड्रोजन दो है, तो ये हो गई बैलेंस रिएक्शन। अब आते हैं हम दूसरी वाली पे, देखो ये ये क्या बोल रही है, ये वाली बैलेंस है, ठीक है। अब जिंक प्लस सिल्वर नाइट्रेट, ठीक है, तो क्या दे रहा है, जिंक नाइट्रेट प्लस सिल्वर। अब फिर से बोल रहा हूँ, एलिमेंट के सिंबल हमेशा याद रखना, ठीक है, केमिकल इक्वेशन वरना बनेगी ही नहीं। चलो अब देखो, zinc Z N plus silver A G, ठीक है, गाने मत याद कर लेना, ए जी। नाइट्रेट का हम शो करते हैं एन ओ थ्री से, ठीक है। अब ये क्या दे रहा है भाई, ये क्या दे रहा है, Z N N O three, ठीक है, Z N N O three दे रहा है जिंक नाइट्रेट प्लस ये दे रहा है ए जी। अब क्या ये बैलेंस है, क्या ये बैलेंस है? मैंने उस दिन भी बताया था कि आप अगर एन ओ थ्री है और रिएक्टेंट साइड अगर एन ओ थ्री है और अगर प्रोडक्ट साइड भी अगर एन ओ थ्री बन रहा है तो इस पूरे कंपाउंड को बैलेंस करना, सिंगल सिंगल को मत करना, नाइट्रोजन को मत करना और ऑक्सीजन को मत करना। और वैसे कर सकते हो, वैसे भी कर सकते हो, आंसर वही आएगा। और एक और क्या था भाई, सल्फेट का बोला था, अगर एस ओ फोर है सेम इधर भी अगर एस ओ फोर ही बन रहा है, कुछ टूट के नहीं बन रहा है, तो इन दोनों को क्या साथ में करना, ठीक है। सल्फर और ऑक्सीजन को अलग नहीं करना, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन को अलग नहीं करना, सीधा कंपाउंड लेना एन ओ थ्री, यहाँ पे ही बनाना एन ओ थ्री। समझ गए बात? चलो ठीक, समझ गई, ये वाला हमेशा याद रखना। चलो अब यहाँ पे देखो, ये एन ओ थ्री है, ये भी एन ओ थ्री है, है ना। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे भी एन ओ थ्री का एक ही एक ही मॉलिक्यूल है, यहाँ पे भी एक है, जिंक एक है तो यहाँ पे भी एक है, ठीक, सिल्वर एक है, यहाँ पे भी एक है, ठीक है। तो ये वाली रिएक्शन भी बैलेंस है। चलो ये वाली रिएक्शन भी बैलेंस है। सर आज आप पूरी बैलेंस इक्वेशन लेके आए हो क्या? नहीं, मैं नहीं लेके आया। चलो अब देखते हैं क्या सी सी क्या बोल रहा है, जब aluminium aluminium plus copper chloride, तो ये क्या दे रहा है, एल्यूमिनियम क्लोराइड प्लस कॉपर दे रहा है। चलो सिंबॉलिक फॉर्म में लिखते हैं इसको, देखो इसको इधर लिखते हैं ए एल, ए एल ही होता है ना एल्यूमिनियम। चलो प्लस कॉपर क्लोराइड मतलब C U C L two, ठीक है, ये सी you C L है, ठीक है, प्लस ओ सॉरी यहाँ पे क्या गिव्स, गिव्स क्या दे रहा है, A L C L three, हम्म यहाँ पे क्या दे रहा है अब, कॉपर। चलो पहले तो ये बताओ, मैंने बताया था डिस्प्लेसमेंट और डबल डिस्प्लेसमेंट होता है, ठीक है, ये बताओ ये कौन सी रिएक्शन है, बताओगे? नहीं बताओगे? चलो बता दिया, अच्छी बात है। ये देखो ये इसको क्या कर रहा है, डिस्प्लेस कर रहा है या रिप्लेस कर रहा है ना, ठीक है, ये डिस्प्लेस कर रहा है, ए एल की जगह पे क्या आया, सी यू की जगह पे क्या ए एल आ गया, इधर आके बैठ गया, इसके क्लोराइड बना लिया, तो ये क्या है, सिंगल डिस्प्लेसमेंट है, मतलब डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। चलो इधर देखो, ये ए एल है, ए एल ने इधर देखो, अब चलो हमें बैलेंस करना है ना, ए एल है इधर, ए एल अकेला है, एक ए एल, ठीक है, यहाँ पे एक है, यहाँ पे कितने बनना है, एक बन रहा है, इसको इसको भी टेबल फॉर्म में लिखते हैं ए एल, ठीक है, ए एल है, एक सी यू है और एक सी एल है, ये एलिमेंट है, ठीक है, यहाँ ये रिएक्टेंट साइड, ये प्रोडक्ट साइड, ए एल कितने हैं, एक है, ये देखो ए एल एक है, यहाँ पे कितना एक, ये बन रहा है एक, ठीक है, सी यू कितने हैं, एक, यहाँ पे एक, ठीक है, अब यहाँ पे कितना है, यहाँ पे भी एक है। अब क्लोरीन कितने हैं, क्लोरीन दो हैं, क्लोरीन दो हैं, यहाँ के बन रहे हैं तीन, ठीक है, सिर्फ क्लोरीन ने काम बिगाड़ दिया, वरना ये बैलेंस भी थी, ये भी रिएक्शन जो थी वो बैलेंस थी। अब देखो इसको बैलेंस कैसे करेंगे। अब एक बात बताओ, ठीक है, अगर मैं यहाँ पे टू लगा दूं, मतलब A L C L three है इधर ना, अगर इधर टू लगा दूं तो ये सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो अगर हम मैं बोलूँ इधर भी टू लगा दूँ तो ये फोर हो जाएगा, आप इसको फोर नहीं बना सकते, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे थ्री है ना, मैथ्स तो पढ़ी है ना, थ्री इंटू अगर टू करोगे तो सिक्स आएगा, थ्री इंटू थ्री करोगे तो नाइन आएगा, ठीक है। आप लेकिन नहीं लेके आ सकते फोर, ठीक है। तो एक काम करो, हम इसको क्या करते हैं, इधर थ्री लगा देते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, इधर थ्री लगा देते तो क्लोरीन हो जाएंगे सिक्स, ठीक है। यहाँ पे टू लगा दिया तो ये भी क्लोरीन हो गया सिक्स, ठीक है। अब ये क्या हो गया, चलो एक बार फॉर्म में लिखते हैं, बैलेंस फॉर्म में, इसे इधर लिखते हैं A L plus C U C L two क्या दे रहा है हमें, A L C L three plus C U अकेला दे रहा है। तो मैं क्या कह रहा हूँ, इधर हम लगा देते हैं टू तो ये हो जाएगा क्लोरीन सिक्स, यहाँ पे हम लगा देते हैं थ्री तो ये हो जाएगा क्लोरीन सिक्स, ठीक है। यहाँ पे भी, यहाँ पे सिक्स हो गए, यहाँ पे भी सिक्स हो गए, ठीक है। अब भाई ये मैंने तो यहाँ लगा दिया है ना, एल्यूमिनियम बढ़ गए, एल्यूमिनियम कितने बढ़ गए, दो बढ़ गए। तो एक काम करो, वो तो सिंगल इधर प्रेजेंट है ना, यहाँ पे टू लगा देते हैं। ये हो गई आपकी बैलेंस इक्वेशन, हो गई बैलेंस इक्वेशन, हो गया ना डन, चलो खत्म। ये वाली हमने बैलेंस इक्वेशन कर ली। अब हम आते हैं लास्ट वाली पे, जो क्या कह रहा है, बेरियम क्लोराइड, ठीक है। ये वाली रिएक्शन जितनी भी हैं ये अच्छे से याद करके रखना, क्योंकि ये आगे आएगी एक प्रेसिपिटेशन रिएक्शन, उसमें भी बनेगा। चलो यहाँ पे क्या है, बेरियम क्लोराइड। बेरियम क्या होता है, पहली बात तो B A chloride C L two, barium की वैलेंसी टू होती है, इसलिए दो बार इसलिए दो बार क्लोरीन जोड़ा। प्लस क्या बोल रहा है, पोटेशियम सल्फेट, मतलब क्या होगा भाई, K two S O four, K two S O four, यही होता है सल्फेट, याद आया, sulphate S O four two minus, याद आया कुछ? चलो अच्छा है, पिछले में बताया मैंने, ठीक है, नहीं देखा है तो पिछले बार जा, पिछली वीडियो जाके देखो। चलो ये देखो, अब यहाँ पे क्या बन रहा है, B A S O four. Sir इधर होल ट्वाइस क्यों नहीं लगाया, बी ए की वैलेंसी कितनी होती है two plus, S O four की कितनी होती है टू माइनस होती है ना, याद है, तो वो दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ठीक। अब ये देखो ये बना, और यहाँ पे क्या बना रहा है, ये यहाँ पे बना रहा है पोटेशियम क्लोराइड। पोटेशियम क्लोराइड क्या होता है, के सी एल, ये तो ईजी है, ये सबको आता है। अब बताओ ये बैलेंस है क्या, ये बैलेंस है क्या, नहीं है। चलो देखो यहाँ पे बेरियम एक है, ये एक है, ठीक है। एस ओ फोर को साथ में लेना बोला था, ये देखो एस ओ फोर को साथ में लेना, एक एस ओ फोर इधर है, एक एस ओ फोर इधर है, ये भी बैलेंस है, मतलब ये दोनों, ये वाला तो कंपाउंड बैलेंस हो गया। अब देखो के दो हैं, ठीक है, और के दो हैं, इधर के एक है, ठीक है। तो भाई ये इधर एक है, इधर इधर कितना है, यहाँ पे रिएक्टेंट साइड पे कितना है, दो हैं, और प्रोडक्ट साइड पे कितना बन रहा है, एक।
ठीक है, अब क्या कर रहे हैं, चलो इसको भी देख लो एक बार। क्लोरीन दो है, इधर एक बन रहा है, एक काम करते हैं इस पे पास लगा देते हैं दो, तो ये होगा के दो सी एल दो, ठीक है। अब देखो क्या हुआ, जब के ये सी एल टू है और ये के टू है, ये बना दिया टू के सी एल, ये टू के, ये टू के, ये टू सी एल, ये टू सी एल, हो गया बैलेंस। तो ये आपकी है बैलेंस फॉर्म ऑफ इक्वेशन, ठीक है, समझ गए ना। ये पिछली बार भी कराई थी, अगर नहीं आई है टेबल फॉर्म अच्छा फिर से देखना है तो पिछले वीडियो में जाओ फिर से देखो, ठीक है। चलो आपने करा है मेरे साथ, तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। अब देखो वो क्या कह रहा है, write the balance chemical equation, फिर से बैलेंस वाली आ गई। चलो, for the following and identify the type of chemical reaction, ठीक है, ये केमिकल रिएक्शन है ना। चलो टाइप ऑफ रिएक्शन हमें बताना है, ठीक है, ये हमने पढ़ा हुआ है, फिर से चलो हम देखते हैं। अब ये फिर से स्टेटमेंट फॉर्म में लिखा है, इसको आपको सिंबल फॉर्म में करना है, पहले ही बोल रहा हूँ सिंबल याद करके रखना। चलो कि देखो इसको हम क्या करते हैं, देखो ये क्या है, ये है पोटेशियम ब्रोमाइड मतलब के बी आर, ठीक है, प्लस ये क्या है बी आई है ना, बेरियम बेरियम आयोडाइड मतलब बी ए आई टू। ये क्या दे रहा है, गिब्स, ये वाला सिंबल होता है गिब्स का, ठीक है, गिब्स मतलब ये जो रिएक्शन है फॉरवर्ड हो रही है, मतलब आगे साइड बढ़ रही है, ये रिएक्टेंट मिलके प्रोडक्ट बना रहे हैं, आगे बना रहे हैं, ठीक है। चलो ये क्या है, ये है पोटेशियम आयोडाइड मतलब के आई प्लस ये देखो बेरियम, ये बना B A B R two, हमेशा याद रखना बेरियम के ऊपर होता है प्लस टू चार्ज, और ये इसकी ये क्या है एक वैलेंसी है तो इसलिए दो बार जोड़ा है ये, ठीक है। चलो अब क्या होता है, ये इसको बताओ ये है कौन सी रिएक्शन, ठीक है। देखो ये वाला इसको डिस्प्लेस कर रहा है और इसकी इसके सॉल्ट के साथ वो कंपाउंड बना रहा है। ये देखो के आई टू के साथ बनाना है, के आई के साथ बना रहा है। पहले तो ये देखो ये बैलेंस है कि नहीं है। चलो के एक है, के एक है, आई टू है, तो एक काम करो इधर टू लगा दो, ठीक, आई टू हो गया इधर। अब भाई पोटेशियम बढ़ गया तो इधर टू लगा दो। अब ब्रोमाइड बढ़ गया, ब्रोमाइड कितने हो गए, दो हो गए ना ब्रोमीन। अब देखो इधर ये भी दो हैं, तो ये हो गई बैलेंस इक्वेशन, ठीक है। ये तो ईजी है, अब आप कर लोगे। चलो ये देखो ये वाला जो पोटेशियम है इसको क्या कर रहा है, डिस्प्लेस कर रहा है, ठीक है, मतलब ये भी इसको डिस्प्लेस कर रहा है, ठीक है। मतलब क्या हो रहा है, ये आके बैठ रहा है इसकी जगह पे, ये आके बैठ रहा है इसकी जगह पे, ठीक है ना। मतलब दोनों आयन एक दूसरे को डिस्प्लेस कर रहे हैं, ठीक है, डिस्प्लेस कर रहे हैं और दूसरे अपने सॉल्ट के साथ वो बना रहे हैं एक नया कंपाउंड। ये देखो जो के है वो आई के साथ बना रहा है, के आई, बी ए है वो किसके साथ बना है, ब्रोमीन के साथ। ये देखो बन रहा है ना, ये इंटरचेंज हो गया, वो याद आया, वो याद आया वो। चलो अच्छी बात है, जो नहीं समझ पाए पहली वीडियो में जाके देखो। चलो ये है, तो फिर ये कौन सी रिएक्शन हो गई, डबल डिस्प्लेसमेंट, डबल डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। इसको हमेशा याद, इसको याद रखने का तरीका बता देता हूँ। इसको याद करना तुम डी डी से, ठीक है, डी डी एल जे मत पहुंच जाना, डी डी से याद रखना। चलो डी डी मतलब दो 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 दो, यहाँ पे देखो ये भी, ये एक आयन ये एक आयन, दोनों डिस्प्लेस हो रहे हैं ना अपने सॉल्ट से, तो दो दो से याद रखना, समझ गए। चलो डी डी को याद रखना तुम, डबल मतलब दो दो, ठीक है। कौन सी रिएक्शन हो जाएगी वो, डबल डिस्प्लेसमेंट, ये आगे पूछूंगा मैं, ठीक। चलो अब ये वाली हो गई हमारी रिएक्शन का टाइप कौन सा हो गया, ये इसको लिख दो डी डी, एग्जाम में मत लिख के जाना है ऐसे वरना बोले वो डी डी क्या है। चलो अब रिएक्शन हम टू देखते हैं। टू क्या बोल रहा है, कैल जिंक कार्बोनेट, मतलब क्या होगा, Z N C O three plus, अब ये क्या बोल रहा है, zinc oxide Z N O, ठीक है। अब ये क्या दे रहा है, ओ ये दे रहा है zinc oxide plus C O two, ठीक है। मतलब ये देखो ये है जिंक, ये दे रहा है इसको, ठीक है, मतलब ऐसा है ये Z N C O three है, ये दे रहा है क्या जेड एन ओ में प्लस सी ओ टू में, दिख रहा है ये। अब ये बताओ ये हो क्या रहा है, ये देखो ये जो कंपाउंड है, ठीक है, ये ब्रेक हुआ है, किस फॉर्म में ब्रेक हुआ है, अपने सिंपलर फॉर्म में, ठीक है, इसके मॉलिक्यूलर फॉर्म में। ये देखो ये जिंक है, ये कंपाउंड है और ये अलग अलग मॉलिक्यूल बना रहा है ये, ठीक है, सी ओ टू मॉलिक्यूल होती है, ठीक है। अब देखो क्या है ये, ये बैलेंस है कि नहीं, पहले जेड एन एक, जेड एन एक, ऑक्सीजन कितने हैं इधर, एक ऑक्सीजन एक, दो ऑक्सीजन हो गए तीन, कार्बन एक, कार्बन एक, ये वाली बैलेंस है, ठीक। अब ये देखो ये टूट के अपने क्या बना रहा है, सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है ना, तो इस रिएक्शन को क्या बोलते हैं, डीकम्पोजिशन रिएक्शन को, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। चलो तो ये वाली हो गई क्या, डिकम्पोजिशन रिएक्शन, ठीक है, डिकम्पोजिशन रिएक्शन डी आर। इसको, इसके लिए कोई ट्रिक नहीं है, इसको ऐसे याद करना। चलो अब तीसरी वाली पे आते हैं। तीसरी वाली क्या कह रही है, हाइड्रोजन प्लस क्लोरीन क्या दे रहा है, हाइड्रोजन क्लोराइड। चलो ये तो यही हो जाएगी, ये इजी वाली है। देखो हाइड्रोजन क्या है, गैस फॉर्म में ना, सिंगल एटम फॉर्म में तो है नहीं, तो इसको क्या लिखेंगे हम, एच टू लिखेंगे, एच टू प्लस क्लोरीन क्या है, गैस फॉर्म में, सिंगल एटम में नहीं है, तो इसको लिखेंगे सी एल टू। ये क्या दे रहा है, ये दे रहा है सी एल। मैं बोलते जा रहा हूँ, सिंबल हमेशा याद रखना। चलो इसको बैलेंस करो, बैलेंस कैसे करोगे, इधर टू है इधर टू है, वहाँ पे क्या एक एक एटम है सिर्फ, एक काम करो यहाँ टू लगा दो, हो गया बैलेंस। चलो बैलेंस हो गया। अब ये क्या बना रहा है, अब देखो उल्टा हो रहा है, ये कुछ उल्टा हो रहा है, ये यहाँ पे कंपाउंड क्या ब्रेक हो रहा था अपने सिंपलर फॉर्म में, और यहाँ पे क्या है देखो ये जो एटम मिलके एक कंपाउंड बना रहे हैं, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, कॉम्बिनेशन सर आपने सी आर क्यों नहीं लिखा? अरे कोई बात नहीं, चलो कॉम्बिनेशन रिएक्शन बोलते हैं इसको, ठीक है ना। ये देखो छोटे जो मॉलिक्यूल हैं, ठीक है, या छोटे एटम हैं, मिलके क्या बना रहे हैं, एक कंपाउंड बना रहे हैं, ठीक है ना। तो इसको क्या बोलते हैं, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। समझ गए बात? चलो बहुत अच्छे। अब ये तो आपको सीधे दिख रहा है ना, ये इसका उल्टा है। कॉम्बिनेशन जो रिएक्शन है, जो कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, ठीक है, वो क्या है, अपोजिट है। किसके अपोजिट है? इस एक काम करो, इसको इन्वर्सली प्रोपोर्शनल लिख लो। ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल फिर आप बोलोगे वैल्यू का है, चलो ठीक है, ये समझ जाना कि ये अपोजिट है, किसके अपोजिट है, डिकम्पोजिशन के, ठीक है। चलो ये हमेशा याद रखना, ये आपसे पूछा भी जाता है, ठीक। चलो अब ये समझ गए ना, ये कौन सी थी, ये डिकम्पोजिशन रिएक्शन थी, ओ ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन थी, डिकम्पोजिशन तो ऊपर थी, ठीक। अब देखो ये क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं अब हम। ये क्या बोल रहा है, मैग्नीशियम प्लस हाइड्रोक्लोरिक एसिड, तो ये क्या बना रहा है, मैग्नीशियम क्लोराइड, ठीक है, और ये हाइड्रोजन। चलो आते हैं हम आगे, ये क्या है, इसको हम बैलेंस फॉर्म में लिखते हैं। ये क्या बैलेंस करते हैं इसको, पहले तो सिंबॉलिक फॉर्म में लिखो। ये क्या है, एम जी, ठीक है, यहाँ पे क्या है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, मतलब क्या होगा भाई, एच सी एल होगा, ठीक है। ये एक्वस है, मतलब क्या है, एक्वस का मतलब क्या होता है, एक्वस का मतलब होता है कि जो एच सी एल है, ठीक है, वो किसके साथ मिलाया गया है, एच टू ओ के साथ, ठीक है। तो ये क्या बनाया, एक्वस सॉल्यूशन बनाया। किसका एक्वस सॉल्यूशन बनाया है, वो एच सी एल का, H C L aqueous solution ये बना, ठीक है। एक्वस मतलब पानी होता है। किसी भी कंपाउंड को अगर तुम क्या किस में जला किस में मिला दोगे, वाटर में मिला दोगे, तो वो क्या बनाएगा, एक्वस सॉल्यूशन बनाएगा, ठीक है, ये याद रखना। चलो M G plus H C L, ये क्या दे रहा है, M G C L two, two क्यों आया, एम जी की वैलेंसी टू प्लस, तो कितने उसको बैलेंस करने के लिए चाहिए, एटम कितने जोड़ेंगे, दो जोड़ेंगे, तो ये सी टू आया, ठीक। प्लस एच टू अकेले फॉर्म में तो निकलेगा ही नहीं, ठीक है, ये गैस है, गैस है तो गैस ऊपर निकल गई, ठीक है। ये इसका सिंबल का मतलब होता है, अगर आपको कभी भी ऐसा सिंबल दिख जाए, इसका मतलब है कि गैस निकल रही है, बाहर हो रही है, ठीक है। चलो अब आओ, ये क्या है, M G C L two plus H two. आप इसको बैलेंस करके देखो, एम जी एक है, एम जी एक है, कोई बात नहीं, ठीक है। यहाँ पे सी एल कितना, एक, यहाँ पे कितने हैं, दो, यहाँ पे एच कितने हैं, यहाँ पे एच कितना, एक, यहाँ पे कितने हैं, दो, ठीक है ना, है ना, एक और दो। एक काम करो, फिर यहाँ पे टू लगा दो, ये होगा H two C L two, ये होगा एच टू, ठीक है, एच टू, यहाँ पे टू सी एल, ये टू सी एल, ये हो गई बैलेंस फॉर्म। अब ये बताओ ये है कौन सी रिएक्शन, ये है कौन सी रिएक्शन ये बताओ। चलो ये देखो, to M G M G है और एच सी एल मिलके ये क्या कर रहा है, इसको डिस्प्लेस कर रहा है, ठीक है। सिर्फ जो एम जी है, ऐसा है ना, ये एम जी है, ठीक है, और ये एच सी एल है, ये क्या बना रहा है, M G C L two बना रहा है ना, प्लस एच टू गैस बाहर निकल रहा है। अब ये देखो, इधर आओ, ये देखो, ये जो एम जी है ये क्या कर रहा है, इसकी जगह पे आके बैठ रहा है, और ये क्या हो रहा है, ये बाहर निकल रहा है, इसको छोड़ो, ये निकल गया बाहर, ठीक। तो ये क्या हुआ, एक ही एक आयन, एक आयन या एक एलिमेंट अगर दूसरे वाले के सॉल्ट के साथ डिस्प्लेस हो जाए और उसको भगा दे, ठीक है, समझ गए बात। मतलब ये क्या होगा, ये ज़्यादा रिएक्टिव होगा हाइड्रोजन से, कोई पावरफुल ही तो कर पाएगा ना किसी वीक को डिस्प्लेस, ये तो पता है ना हमें, कोई पावरफुल डिस्प्लेस कर पाएगा किसी वीक को, ठीक है ना। अब क्या हो, अगर तुमसे कोई क्या हो स्ट्रॉन्गर हो तभी तो तुम्हें हटा पाएगा ना। आप कहना कि सर हम कहाँ, हमें कोई नहीं हटा सकता। चलो ये देखो, एम जी एच को हटाएगा, ठीक है, तो क्या हो गया, ये ये होती है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, याद आया, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है ना, समझे, ये होती है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। यहाँ पे क्या हो रहा है, डबल डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्योंकि इसके सॉल्ट के साथ H निकल रहा है क्या, नहीं, H तो अकेला निकल रहा है ना, ठीक है, सिर्फ इसने इसको भगाया है, ठीक है, ये कुछ नहीं कर पाया, समझ रहे ना, ये वीक था, ठीक। अगर कोई स्ट्रांग होता, कोई अगर वीक है, ठीक है, कोई वीक है तो वो किससे हट पाएगा, सिर्फ स्ट्रॉन्गर से। अगर उसके भी सेम आ गया, अगर वीक है और उसकी जो रिएक्शन है वो भी वीक के साथ हो रही है, तो रिएक्शन ही आगे नहीं बढ़ेगी, ठीक है, वो एक दूसरे को डिस्प्लेस नहीं कर पाएंगे, वो तो आपस में फंस जाएंगे, ठीक है ना, ये ऐसा हो जाएगा। अब अब ये वाली रिएक्शन समझ गए आप। चलिए अब अपन आगे चलते हैं, ठीक है, चलो आगे देखते हैं। तो अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन से। चलिए देखते हैं वो बोल क्या रहा है। चलो, what do you mean by exothermic and endothermic reactions, ठीक है। अब चलो वो देखते हैं कि वो क्या मतलब क्या होता है इसका। चलो पहले तो वर्ड से देखो, ये क्या एक्सोथर्मिक, ठीक है, तो एक्सो को हटा दो, एक्सो को तुम बोल सकते हो एग्जिट, एक्सो मतलब होता है बाहर, ठीक। थर्मिक का मतलब क्या होता है, थर्म दिख रहा है ना, तो इसका मतलब समझ लेना थर्मोमीटर काम में यूज होता है टेम्परेचर चेक करने में, टेम्परेचर, टेम्परेचर, वरना तुम एक काम करो, टेम्परेचर नहीं समझना, एक काम करो लिख दो हीट, ठीक, ठीक है। मतलब जब भी रिएक्शंस हो, मान लो ए प्लस बी रिएक्ट कर रहे हैं, ठीक है, अब इनकी रिएक्शन के बाद अगर जो हीट है वो क्या हो, वो रिलीज हो, हीट रिलीज हो, तो उस उस, उस टाइप की रिएक्शन को क्या बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। समझ गए बात। चलो जैसे कि हम सबने देखा होगा कि जब भी आप चूने को डालते हैं वाटर में, चूना क्या होता है, सी ए ओ, अब इसको चूना नहीं बोलते इंग्लिश में, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, लाइम ठीक है, क्विक लाइम बोलते हैं इसको, सॉरी क्विक लाइम, ठीक, प्लस एच टू ओ ये डालते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या बनता है, C A O H whole twice, इसका नाम हमने बहुत बार देखा है कि इसमें बैलेंस रिएक्शन में, ठीक है, बैलेंसिंग में बहुत बार आया ये। इसको क्या बोलते हैं, कैल्शियम, ये ओ एच का मतलब होता है हाइड्रोक्साइड, ठीक है। अब ये बनता है इतना। अब चलो एक बार देखें बैलेंसिंग, चलो देखते हैं बैलेंस। ये सी ए, यहाँ पे भी एक, ये ऑक्सीजन कितने हैं इधर दो हैं, यहाँ पे कितने हैं दो हैं, इधर एच कितने हैं दो, इधर कितने हैं दो, ठीक है। तो ये बैलेंस फॉर्म है। अब जब भी जो क्या है क्विक लाइम है, जब भी रिएक्ट करता है किसके साथ, वाटर के साथ, या जब भी तुम चूने को पानी में डालते हो तो क्या होता है, देखना बबल्स निकलते हैं, गर्म हो जाता है कंटेनर जिसमें भी तुम करते हो। तो इसमें क्या होता है, जो हीट है, ठीक है, वो क्या होता है, रिलीज होता है, ठीक है, रिलीज होता है, ठीक, हीट रिलीज होती है। अब जो डेल एच है, ठीक है, हम जो हीट रिलीज है उसको जब हीट होगी तो उसको हम एच से शो करेंगे, ठीक है। डेल का मतलब होता है चेंज इन हीट, ठीक है ना, ये आगे आएगा आपको, अभी नहीं है, ठीक है, आगे देखेंगे हम। ये समझ गए, ये होता है एक्सोथर्मिक, उसका उल्टा, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है, हीट रिलीज हो रही है, ठीक। अब क्या हो, एंडोथर्मिक, एंडो का मतलब क्या होता है, अंदर, एंडो मतलब होता है इनसाइड, एक्सो मतलब अगर बाहर है तो एंडो मतलब सेम। और थर्मिक क्या है, थर्मिक तो वही है टेम्परेचर और हीट। जब भी रिएक्शन करवाने के लिए तुम्हें हीट देनी पड़े, ठीक है, जब भी, जैसे ये जो ए और बी थे, ठीक है, ये जब ही रिएक्ट करें जब आप इधर हीट दो, ठीक है। अगर इस एरो के ऊपर, गिव्स वाले एरो के ऊपर कुछ लिखा है तो इसका मतलब है कि जो रिएक्शन है वो उसके प्रेजेंस में हो रही है, ठीक है ना। तो जो हीट की प्रेजेंस में ये रिएक्शन आगे बढ़े, ये सी और डी दे, मान लो सी और डी दिया उसने, कंपाउंड दिया, ठीक है, तो जब जो हीट है तुम्हें देनी पड़े, ठीक है ना, जब तुम्हें हीट देनी पड़े और क्या बने, एक प्रोडक्ट बढ़े, तो उसको हम क्या बोलते हैं, एंडोथर्मिक रिएक्शन। समझ गए बात? चलो बहुत अच्छे। अब इसका कोई एग्जाम्पल है क्या सर? एग्जाम्पल है क्या सर? चलो वो देखें क्या एग्जाम्पल। एक बात बताओ, अगर कोई आइस है, ठीक है, आइस क्या है, सॉलिड फॉर्म में ना, आइस सॉलिड फॉर्म में। अब इसको अगर हम ऐसे ही छोड़ दें तो ये किस में कन्वर्ट हो जाती है, वाटर में। अब एक बात बताओ, ये क्या कर रही है, एब्जॉर्ब कर रही है ना हीट सराउंडिंग से, ठीक है भाई, तुमने फ्रिज से आइस निकाली, ठीक है, और बाहर रख दी। अब ऐसा तो होगा नहीं कि वो जैसी फ्रिज में थी वैसी बाहर आ जाएगी, नहीं होगी ना। वो क्या करेगा, अगर गर्म है, अभी तुम्हारा एटमॉस्फेयर गर्म है, ठीक है, तो वो क्या करेगा, जो हीट है उसको सराउंडिंग से, जो सराउंडिंग में हीट है उसको क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा। एब्जॉर्ब करने के बाद क्या है, वो सॉलिड स्टेट से वो किस कन्वर्ट में, किस में हो जाएगा, लिक्विड स्टेट में हो जाएगा, ठीक है ना। तो क्या कर रहा है इधर, ये जो सॉलिड है वो क्या कर रहा है, एब्जॉर्ब कर रहा है हीट, एब्जॉर्ब कर रहा है, तो वो कौन सी रिएक्शन हो गई, वो हो गई एंडोथर्मिक रिएक्शन। समझ गए बात? चलो बहुत अच्छे।
ठीक है, तो अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ। चलिए देखते हैं वो क्या बोल रहा है। ये क्या है, why is respiration considered an an exothermic reaction, explain why. अब सबसे पहले तो रेस्पिरेशन क्या होता है? रेस्पिरेशन का मतलब होता है क्या, एक्सचेंज एक्सचेंज ऑफ गैसेस। ठीक है, एक्सचेंज ऑफ गैसेस कहाँ होता है हमारा रेस्पिरेशन, कैसे होता है? ये देखो, ये ऐसा है, क्या है ये, लंग्स ही होगा और क्या होगा। ठीक, अब जब रेस्पिरेशन में होती है दो चीजें, एक होता है इनहेल, ठीक, एक होता है इनहेल, एक होता है एक्सहेल। इनहेल का मतलब क्या होता है, जब आप ऑक्सीजन, जब आप ब्रीद इन करते हो, ठीक, ब्रीद इन करते हो तो क्या करते हो आप, ऑक्सीजन को अपने अंदर ले रहे हो। ठीक, अब आप ब्रीद आउट करते हो, ठीक है, तो जब क्या होता है, हम कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, ये हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। ठीक, तो अब इन दोनों के बीच में क्या होती है, ये ऑक्सीजन और सी ओ टू के बीच में ये क्या हो रहा है, गैस एक्सचेंज हो रही है ना, एक्सचेंज हो रही है, तो इसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं, रेस्पिरेशन। अब ये बताओ, हमने तो ली थी ऑक्सीजन, यहाँ पे बनी क्या, कार्बन डाइऑक्साइड, ये हुआ कैसे? अब आप जो भी खाते हो, ठीक है, जो भी खाते हो वो किस फॉर्म में स्टोर होता है, ग्लूकोज के फॉर्म में स्टोर होता है, होता है ना। चलो एक बार बताओ, हमारे अंदर ग्लूकोज प्रेजेंट है। अब जब भी आप ऑक्सीजन अंदर लोगे, ठीक है, यहाँ पे आपने ऑक्सीजन अंदर लिया, आप छोड़ क्या रहे हो, छोड़ रहे हो आप सी ओ टू, ठीक है। इसमें क्या हो रहा है, जब आप इनहेल करोगे, ठीक, इनहेल करोगे तो क्या करोगे आप, ऑक्सीजन लोगे, ठीक है। जब आप एक्सहेल करोगे तो क्या करोगे आप, सी ओ टू छोड़ोगे, ठीक है। और ये सी ओ टू कौन यूज़ करता है, हमारे प्लांट यूज़ करते हैं, ठीक है। ये थोड़ा एक्स्ट्रा है, प्लांट यूज़ करते हैं, ठीक है, और यही हमें ऑक्सीजन देते हैं। सोचो वाइस वर्सा चल रहा है, इसलिए कहते हैं भाई पेड़ उगाओ, ठीक, प्लांटेशन करो। चलो वो सब छोड़ो, अब इधर आओ। अब क्या होता है, हमारे अंदर है C six H twelve O six, ठीक है ना, C six H twelve O six है। अब जब आप ऑक्सीजन अंदर लेते हो तो ये इसको क्या करता है, ऑक्सीडाइज करता है, और ये क्या निकालता है, सी ओ टू बाहर निकालता है, एच टू ओ निकालता है, ठीक है। और जब भी कंपाउंड का ब्रेकडाउन होगा, ठीक है, या जब भी डिकम्पोजिशन रिएक्शन होगी, ब्रेकडाउन इनटू सिंपलर फॉर्म, यही पढ़ा था ना हमने डिकम्पोजिशन, ठीक है। चलो अब देखो क्या है, जब भी डिकम्पोजिशन रिएक्शन होगी तो हीट रिलीज होगी, हीट रिलीज होगी तो पिछला क्वेश्चन क्या देखा था, रिलीज है तो कौन सी रिएक्शन, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। ये देखो इधर, ये क्या है, जो सिंपलर फॉर्म में टूट रहा है, ये ग्लूकोज है, ग्लूकोज ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके क्या दे रहा है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे दे रहा है carbon dioxide plus H two O. अब एक सारी रिएक्शन मैंने बैलेंस करके दिखाई है, ठीक है, ये वाली रिएक्शन आप करके दिखाना, मैं नहीं कर रहा हूँ, आप करो, ठीक। यहाँ पे क्या होगा, ये सिंपलर फॉर्म है, ये सी ओ टू निकल रही बाहर, तो सी ओ टू के साथ साथ क्या निकलती है, हीट निकलती है, एनर्जी निकलती है, ठीक है। ये टूट रहा है ना, डिकम्पोजिशन रिएक्शन हमेशा याद स्टार मार्क कर लो उसको, डिकम्पोजिशन जो रिएक्शन है ठीक है, डिकम्पोजिशन जो रिएक्शन है वो कौन सी होती है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। ठीक है, ये हमेशा याद रखना। ठीक, आप समझ गए बात, ये बना क्या होगे तो अच्छे नंबर भी मिलेंगे। ठीक, चलो क्वेश्चन नंबर इलेवन चालू करते हैं। ठीक, उसमें क्या है, why are decomposition reaction called the opposite of combination reaction. ये मैंने बताया था, पहले भी बताया था। चलो डिकम्पोजिशन जो रिएक्शन है, ठीक है, डिकम्पोजिशन रिएक्शन अपोजिट है, होती है कॉम्बिनेशन रिएक्शन से। भाई ये ये पता पूछ क्या रहा है, चलो इसको हिंदी में देखते हैं एक बार। हिंदी में क्या है ये देख, डिकम्पोजिशन क्यों टूटना उल्टा है जुड़ने से, ये देख रहा हो क्वेश्चन, आंसर है सीधा सीधा। चलो डिकम्पोजिशन रिएक्शन में क्या होता है, एच टू ओ किस फॉर्म में टूटता है ये, H two plus O two form में, इन the presence of, वो बताऊंगा आगे आएगा। चलो in the presence of electricity होती है, समझ लो इलेक्ट्रिक करंट। ठीक है, अब ये बोल रहे हैं कि जो H two O two H two O है, ठीक है, ये अपोजिट होता है किसके, कॉम्बिनेशन रिएक्शन के। ठीक, अब ये बताओ भाई, ये टूट रहा है, ठीक है, अलग अलग सिंपलर फॉर्म में, और ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या होती है, जो सिंपलर फॉर्म है, ठीक है, H two O H two plus O two, वो क्या बनाते हैं, एच टू ओ बनाते हैं। तो ये बताओ, ये तो रिएक्शन उल्टी ही है ना, ठीक है, तो ये कंप ये तो ये वाला क्वेश्चन आपके लिए बहुत ईजी है। चलो ये देखो, टूट रहा है एच टू ओ किस फॉर्म में टूटा है, H two plus O two, तो ये है कौन सी, डिकम्पोजिशन, ठीक, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। ठीक, अब ये देखो, जब H two O two H two plus O two करें तो ये क्या बनाएगा, टू एच टू बनाएगा, ठीक, टू एच टू बनाएगा, ठीक, तो ये क्या है, ये है कॉम्बिनेशन रिएक्शन। तो ये देखो, खुद देख के देखो एक बार, देखो इसको, ये दिख रहा है ना एकदम अपोजिट, वो टूट रहा है इसमें और ये जुड़ रहा है उसमें, तो इसलिए रिएक्शन क्या होती है, ये एकदम अपोजिट होती है। समझ गए बात? चलो बहुत अच्छे। अब एक और एग्जाम्पल देख सकते हैं हम इसका, एक और एग्जाम्पल देखते हैं हम, सबसे अच्छा वाला, मतलब इजी वाला, Na plus जब सी एल टू गैस इसके साथ रिएक्शन करती है तो ये क्या बनाता है, एन ए सी एल बनाता है, ठीक है, ये क्या है, सोडियम क्लोराइड है। अब ये बताओ इसको बैलेंस करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ टू लगा दो, ये टू है, इधर टू, ठीक है, तो ये कौन सी रिएक्शन है, ये है कॉम्बिनेशन रिएक्शन। जब एन ए सी एल को का सॉल्यूशन अगर तुम लोगे और क्या करोगे, यहाँ से फिर से इलेक्ट्रिसिटी डिस्चार्ज, मतलब electric current discharging electric current, electric current को तुम पास कराओगे, ये क्या टूटेगा, Na और Cl के फॉर्म में टूट जाएगा। अब मॉलिक्यूल अलग अलग होंगे, सी एल टू गैस के फॉर्म में निकल जा सकता है, ठीक है, निकलेगा L C L two gas के फॉर्म में निकलेगा। तो ये देखो, ये बन रहा था, ये टूट रहा है, ठीक है, तो ये दोनों एकदम अपोजिट है। ये क्या हो रहा है, ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, ये है डिकम्पोजिशन रिएक्शन, ठीक, ये एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। तो ये सब, ये क्वेश्चन तो ईजी है, ठीक है, डन। चलो बहुत अच्छे। चलो अब हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ठीक है। चलो देखते हैं क्या बोल रहा है वो। Write one equation each for क्या, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। डिकम्पोजिशन मतलब कब से पढ़ते आ रहे हम, where energy is supplied in the form of heat, light and electricity, ठीक है। अब ये देखो इस टाइप की रिएक्शन को बोलते क्या है, ठीक। देखो इसको तो थर्म बोलते हैं, हम पढ़ते आ रहे हैं थर्म थर्म, ठीक। अब लाइट में लाइट देखो टाइप्स ऑफ डिकम्पोजिशन रिएक्शन, ठीक। अब ये देखो अगर हम पढ़ें, अगर जब भी कोई भी कंपाउंड है वो ब्रेक हो रहा है इनटू सिंपलर फॉर्म, तो उसको हम क्या बोलते हैं, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। अब वो अगर हीट देने के बाद ब्रेक हो रहा है, ठीक है, with the help of heat हो रहा है, ठीक, तो उसको हम क्या बोलते हैं, थर्मल थर्मल डिकम्पोजिशन। कोई भी कंपाउंड, ठीक है, कंपाउंड जो है वो ब्रेक हो रहा है, ठीक, कंपाउंड जो है वो ब्रेक हो रहा है with the help of heat या in the presence of heat, ठीक है। किस किस फॉर्म में कैसे ब्रेक हो रहा है, सिंपलर फॉर्म में, सिंपलर फॉर्म, तो उसको हम क्या बोलते हैं, थर्मल डिकम्पोजिशन, ठीक है, ये याद रखना, ठीक। चलो कोई बात नहीं, अब क्या करें सर, एग्जाम्पल तो बताओ। चलो एग्जाम्पल देखो थर्मल डिकम्पोजिशन के, thermal thermal decomposition thermal decomposition के रिएक्शन देखो, अगर K C L O three को हम हीट करें तो ये क्या बनाता है, K C L plus O two. देखो ये सिंपलर फॉर्म में टूट गया अपने, ठीक, सिंपलर फॉर्म में टूट गया। और अभी पढ़ा है हमने, अगर इसका हम अपोजिट कर दे तो कौन सी रिएक्शन हो जाएगी, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। चलो बहुत अच्छी। अब ठीक, ये हो गई एक रिएक्शन। अगर अब ये तो थर्मल थी सर, इलेक्ट्रिसिटी में भी बहुत हीट होती है सर, बहुत ज़्यादा सप्लाई होता है पावर का। चलो अब हम विद the help of अगर इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट के हेल्प से अगर हम किसी कंपाउंड को ब्रेक करते हैं, with the help of electric current अगर हम कंपाउंड को ब्रेक करते हैं, ठीक है, तो उस टाइप की रिएक्शन को क्या बोलते हैं हम, उसको हम बोलते हैं electric electrolytic decomposition, electrolytic decomposition. अब ये बताओ क्या इससे सॉलिड सॉलिड कंपाउंड टूट सकता है? एक बात बताओ, सॉलिड इलेक्ट्रिसिटी का क्या करता है कंडक्ट? नहीं करता, ठीक है। अगर सॉलिड इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होता तो आप अगर स्विच ऑन करने जाते ना तो आप ऑन हो जाते, ठीक है। चलो गैस, गैस कंडक्ट करती है क्या इलेक्ट्रिसिटी? नहीं करती, बैड कंडक्टर होती है। वरना अभी आप खड़े हो ना, अभी आपको झटके लग रहे होते क्योंकि लाइट्स तो ऑन है ना आपके साइड, और हमारे सर हम किससे सराउंड हैं, किससे सराउंड है हम? गैस से सराउंड है, ठीक है। चलो परसेंटेज अभी अपने एक कॉपी में लिख लो साइड में, कितने परसेंट कौन सी गैस प्रेजेंट। अब ये बताओ लिक्विड, लिक्विड कंडक्ट करता है इलेक्ट्रिसिटी? बिल्कुल करता है, पानी में करंट लगता है सर, ठीक है ठीक है। ये देखो एक्वस आ जाए या लिक्विड आ जाए, ये क्या करता है? कंडक्ट करता है इलेक्ट्रिसिटी। तो ये वाली रिएक्शन कहाँ पे होगी? ये वाली रिएक्शन कहाँ होती? सॉल्यूशन में होगी, ठीक। ये वाली कहीं पे भी हो जाती है, ये वाली रिएक्शन कहाँ पे होगी? सॉल्यूशन में होगी, ठीक है। अब ये यहाँ पे ऐसा होता है, ये देखो एक बीकर है, ठीक है, यहाँ पे की लगी है, ये बैटरी लगी है, यहाँ पे एक की लगी है, ठीक है। अब जब यहाँ पे एक की है ऐसा, जब इसके अंदर क्या हो रहा है, ये इलेक्ट्रिक करंट पास हो रहा है। अब मान लो इसके अंदर एच टू ओ प्रेजेंट है, ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट पास हुआ तो जो एच टू ओ है ना वो किस फॉर्म में टूट जाएगा? सिंपलर फॉर्म में, H two plus O two के फॉर्म में, ठीक है। इस टाइप की रिएक्शन को क्या बोलते हैं हम? इस टाइप की रिएक्शन को हम बोलते हैं इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोलाइटिक, लाइटिक का मतलब ही क्या होता है? टूटना, इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन, ठीक। ये वाली रिएक्शन याद रखना, H two O plus H two O जो है, एच टू ओ जो है वो इलेक्ट्रिक करंट की प्रेजेंस में, ठीक है, वो क्या हो रहा है? इलेक्ट्रिक करंट की प्रेजेंस में H two plus O two form में टूट रहा है, ठीक, ये याद रखना। अब एक और होती है, ठीक सर सनलाइट में भी तो बहुत एनर्जी होती है, हाँ बिल्कुल होती है। चलो सनलाइट में एक आता है फोटोलाइटिक डिकम्पोजिशन, टिक डिकम्पोजिशन, ठीक। फोटो का मतलब फोटो वाली फोटो नहीं होती है, फोटो का मतलब क्या होता है? ऐसा नहीं कि कोई कैमरा लेके बैठा, नहीं। फोटोलाइटिक का मतलब क्या होता है? लाइट, जरूरी नहीं सनलाइट हो, ठीक है, लाइट या सनलाइट, कोई भी लाइट हो सकती है जिसकी इंटेंसिटी ज़्यादा हो, ठीक, कोई भी लाइट। अब अगर कंपाउंड जो है, कंपाउंड, ठीक है, वो क्या हो रहा है? वो हो रहा है ब्रेक, ठीक है, विद the help of क्या? With the help of light, ठीक है, with the help of light, ठीक। किस फॉर्म में ब्रेक हो रहा है वो? सिंपलर फॉर्म में, ठीक, सिंपलर फॉर्म में, ठीक, सिंपलर फॉर्म में वो ब्रेक हो रहा है। तो इस टाइप की रिएक्शन को क्या बोलते हैं हम? पीडी। पीडी मतलब फोटोलाइटिक, फोटोलाइटिक वाई डिकम्पोजिशन, ठीक। पीडी मतलब क्या जाना एग्जाम में, ये तो बता दिया ऐसी, ठीक। इसको इस टाइप की रिएक्शन को क्या बोलते हैं हम? फोटोलाइटिक डिकम्पोजिशन। तो ये क्या हो गई, एक हमने इलेक्ट्रिसिटी से देखा, इसमें क्या देखा था? एच टू ओ वाला, ठीक, फोटोलाइटिक में। अब देखो सनलाइट में देखते हैं हम क्या होता है कि ग्लूकोज जो है, ग्लूकोज क्या है, C six H twelve O six. इसको अगर तुम सनलाइट दो, ठीक है, या सनलाइट की प्रेजेंस में, ये किस फॉर्म में टूटता है, C O two plus H two O, ठीक है, C O two plus H two O. इसको बैलेंस आप करना, इतनी सारी रिएक्शन हम बैलेंस करना सीखे हैं, ठीक है, इसको बैलेंस अब आप करना, ठीक है, और ये बताना किसका है क्या, ठीक। तो चलिए अब हम आ गए एकदम लास्ट क्वेश्चन पे, हमारे क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। देखते हैं अब वो बोल क्या रहा है। देखो, what is the difference between displacement and double displacement reaction, ठीक है। अब ये देखो डबल डिस्प्लेसमेंट आ गया, पहले ही लिख लो डी डी, डी डी का मतलब दो दो, ठीक है, याद रखना दो दो मतलब इसमें दो एक्सचेंज होते हैं। देखो ये क्या बोल रहा है, पहले तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है, यहाँ पे ये है डबल डिस्प्लेसमेंट, डबल डिस्प्लेसमेंट नहीं लिखूंगा, डी डी ही लिखूंगा, ठीक है। अब ये देखो, पहले मैं एक देख लेता हूँ, आपको खुद समझ में आना चाहिए। ए प्लस बी, अब बताओ यहाँ पे क्या हो क्या रहा है, ए बी प्लस सी, ये देता है ए सी प्लस बी। अब ये खुद देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये देखो ये जो ए है वो किससे डिस्प्लेस हो रहा है, सी से, ठीक है, और ये क्या बना रहा है, ए सी बना रहा है, ठीक है, और जो बी है वो बाहर हो रहा है, मतलब जो बी है वो सी से डिस्प्लेस हो रहा है, बी बाहर हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, अब जो ए है, ठीक, ए और सी बना रहा है प्रोडक्ट, जो बी है वो डिस्प्लेस हो रहा है सी के साथ, ठीक है। यहाँ पे जो क्या होता है, यहाँ पे देखो जो भी मोर रिएक्टिव हो, मोर रिएक्टिव, ठीक है, मोर रिएक्टिव किसको डिस्प्लेस करता है, वो किसको कर पाएगा, जो ज़्यादा रिएक्टिव होगा वो किसको कर पाएगा, वो वीक को डिस्प्लेस कर पाएगा, ठीक है, ठीक है। जब ये भी हो, जब मोर रिएक्टिव हो वो किसको डिस्प्लेस करे, वो किसी वीक आयन को या वीक एलिमेंट को वो डिस्प्लेस कर दे, तो वो रिएक्शन कौन सी होती है, वो रिएक्शन होती है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है। ये बात समझ गए, चलो बहुत अच्छी बात है, ठीक। यहाँ पे आप ऐसे लिख सकते हो, जब भी सिंगल एलिमेंट, ठीक है, सिंगल एलिमेंट का हो डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, या डिस्प्लेस हो जाए वो अपनी पोजीशन से, ठीक है, या कोई उसको रिप्लेस कर दे, ठीक है, अपनी पोजीशन से, या तो डिस्प्लेस या तो रिप्लेस कर दे वो अपनी पोजीशन से, तो उस रिएक्शन को हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। चलो बहुत अच्छे, अब जाओ डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन पे। डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या बोलता है भाई, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या बोलता है, डी डी। डी डी मतलब होता है दो दो, ठीक है, दो दो होता है। जब भी एलिमेंट एक दूसरे को डिस्प्लेस कर दें, जैसे कि देखो ए प्लस ए बी है, ठीक है, प्लस सी डी है, ये क्या हो, जो ए है वो डिस्प्लेस कर दे सी को, ए सी बनाए और ये क्या बनाए, बी डी बनाए। यहाँ पे देखो हुआ क्या, ये जो ए है इसने इसको डिस्प्लेस कर दिया और सी इधर आके बैठ गया, मतलब ये दोनों साथ में हुई है, ठीक है। तो ए और जो ए है डिस्प्लेस हो गया किसके साथ, इसके सॉल्ट के साथ। देखो जो ए है, ठीक है, वो क्या बना है, वो सी बना है, और जो बी है वो बना है डी, ठीक है। ये हुआ ना डिस्प्लेस, ये देखो ये दोनों डिस्प्लेस हो गए ना, बी और डी होगा डिस्प्लेस। चलो बहुत अच्छी बात है। अब यहाँ पे क्या हो जाए, two ions, टू आयंस का अगर डिस्प्लेसमेंट हो या वो अपनी पोजीशन छोड़ते हैं, टू आयंस अपनी पोजीशन छोड़ते हैं या एक दूसरे को करते हैं रिप्लेस, ठीक है, और क्या बनाते हैं, उन्हीं के सॉल्ट के साथ, ये देखो ये है ना, ठीक, उन्हीं के सॉल्ट के साथ, ये देखो जो ए है वो बी के साथ है, यहाँ पे क्या है, ए जो है वो सी के साथ है, तो ये डिस्प्लेस हुआ ना। ये देखो आप, जो बी है वो डी के साथ है, तो ये जो बी है वो डी के साथ है, हुआ ना डिस्प्लेसमेंट। चलो बहुत अच्छे, समझ गए बात। इसको हम एक बार रिएक्शन से देखते हैं। यहाँ पे क्या होता है देखो, बी ए, ठीक है, B A C L two, ये बहुत बहुत ज़्यादा तुम लोगों को रिएक्शन दी गई है, ये सेम वाली एन ए टू, पूरे एन सी ई आर टी में यही भरी पड़ी है, तो अच्छे से याद रखना। चलो यहाँ पे क्या बनेगा, B A S O four plus two N A C L, ये बैलेंस कर लेना, ठीक है, ये बनेगा एन ए। अब देखो क्या हुआ, जो बी ए है वो किससे डिस्प्लेस हुआ, इससे डिस्प्लेस हुआ, इन दोनों ने अपनी पोजीशन क्या करी, चेंज करी, ठीक है। तो इसको क्या बोल सकते हैं, डबल डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है, जब भी दो एलिमेंट, टू एलिमेंट स्विच, ठीक है, स्विच करते हैं क्या, उनकी पोजीशंस, पोजीशंस, ठीक है, स्विच करते हैं पोजीशंस, ठीक है। अब और क्या बनाते हैं, सॉल्ट बनाते हैं, सॉल्ट बनाते हैं या कुछ भी होता है, ठीक है, वो अपना प्रोडक्ट बनाते हैं एक नया, ठीक, नया कंपाउंड बनाते हैं। दो एलिमेंट, जो दो रिएक्टेंट हैं, वो दो रिएक्टेंट एक अपनी एक दूसरे की पोजीशन स्विच कर लें और एक नया कंपाउंड बनाएं, उस रिएक्शन को क्या बोलते हैं हम, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ठीक है। ये समझ गए। यहाँ पे देखो यही हो रहा है, जो बी ए है वो एन ए के साथ क्या हो रहा है, डिस्प्लेस हो रहा है, ठीक है, या स्विच कर रहे हैं वो दोनों पोजीशन, बी ए एन ए की पोजीशन पे आ रहा है, एन ए बी ए की पोजीशन पे आ रहा है, तो ये हो रही है ना स्विच, ये हो रहा है ना, याद आ रहा है वो अक्षय कुमार का वाला बताया था कुछ, पहली वीडियो देख के आना, अच्छे समझ में आएगा। चलो अब यहाँ पे क्या होता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट देखो, डी डी में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो डी डी है उसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें क्या होता है, जब भी ये रिएक्शन होती है तो इसके साथ बनती है पी पी टी। सर पी पी टी क्या होती है? पी पी टी मतलब कि प्रेसिपिटेट, ठीक है, पी पी टी मतलब होता है प्रेसिपिटेट। प्रेसिपिटेट क्या होता है, जब भी रिएक्शन हो, ठीक है, और एडिशन में नीचे जाके कोई चीज़ सेटल डाउन हो जाए, ठीक है, प्रेसिपिटेट बन जाए, ठीक, साथ में मिलके वो इनसॉल्युबल कोई भी कंपाउंड बनाते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, प्रेसिपिटेट, ठीक है। जैसे देखो ये जो रिएक्शन है, क्या करा हमने यहाँ पे, क्या किया, B A C L two डाला, ठीक है, B A C L two डाला ये वाला, और यहाँ पे सॉल्यूशन था N A two S O four का, ठीक है। और अगर हम देखते हैं जब ये रिएक्शन होती है ना, तो यहाँ ये दोनों मान लो ये एक्वस फॉर्म में है, ये भी एक्वस फॉर्म में है, ठीक है, ये दोनों एक्वस फॉर्म में मान लो, ठीक। तो ये क्या, यहाँ पे जो रिएक्शन होगी यहाँ पे कुछ डाउन हो जाएगा, सेटल डाउन हो जाएगा, और वो प्रोडक्ट कौन सा होगा, B A S O four, तो ये टाइप की रिएक्शन जो नीचे एक कंपाउंड सेटल डाउन हो जाए, प्रेसिपिटेट बना ले, तो उस टाइप की रिएक्शन को बोलते हैं प्रेसिपिटेट रिएक्शन। तो जो डिस्प्लेसमेंट में है, डबल डिस्प्लेसमेंट में, डबल डिस्प्लेसमेंट में पी पी टी बनती है, ठीक है। तो ये हमेशा याद रखना। सर ये तो इंपॉर्टेंट पॉइंट इसका था। इसका क्या है, डिस्प्लेसमेंट में क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट में होता है कलर चेंज, कलर चेंज, ठीक है, कलर चेंज होता है। अब देखो कलर चेंज कैसे होता है, जैसे कि अगर हम लेते हैं क्या, F E S O four plus किसके साथ, कॉपर के साथ, ठीक है। तो ये क्या बनाएगा, डिस्प्लेसमेंट है ना, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या बनाएगा, ये देखो ये बनाएगा C U S O four plus F E बाहर। क्या हुआ, एफ ई जो था इससे कम कम था ना रिएक्टिव सी यू से, तो क्या हुआ, सी यू ने इसको भगा दिया, भगा दिया तो ये क्या, ये तो भाग गया भाई क्योंकि वीक था। ये देखो ये आ गया बाहर और इसने इसके जो साथी था उसके साथ मिलके दोस्ती कर ली और यहाँ बना लिया कंपाउंड। अब यहाँ पे क्या होता है देखो, F E S O four का कलर होता है, F E S O four का कलर होता है कौन सा, ब्लूइश कलर, ब्लूइश कलर, ठीक है। और जो C U S O four जब बनेगा तो वो उसका कलर चेंज कर देगा, क्या बनाएगा वो, ग्रीनिश कलर, ग्रीन कलर देगा वो, ठीक है, ग्रीन कलर देगा वो, ठीक है। तो हुई ना कलर चेंज हुआ ना, देखो ये जो ब्लू से ब्लू से वो किस में कन्वर्ट हो गया, ग्रीन में। तो उस टाइप की रिएक्शन को, ठीक है, क्या बोलते हैं, कलर चेंज रिएक्शन। और वो वो किस में होती है, वो होती है डिस्प्लेसमेंट में, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में ही होती है कौन सी, कलर चेंज वाली रिएक्शन। तो ये थे इंपॉर्टेंट पॉइंट उसके कुछ। और रिएक्शन क्या है, ये देखो ये जो रिएक्शन है F E S O four, F E S O four plus C U, तो ये क्या है, ये इसकी रिएक्शन है, ये इसकी रिएक्शन है। समझ गए बात, चलो बहुत अच्छे। और कोई रिएक्शन हो सकती है क्या सर? बिल्कुल हो सकती है। चलो मान लो यहाँ पे Z N S O four ले लो भाई, Z N S O four plus C U ले लो, यहाँ पे क्या होगा, C U S O four बन जाएगा प्लस जेड एन बाहर हो जाएगा, ठीक है। ये एक और रिएक्शन हो गई इसकी, इसकी बहुत सारी रिएक्शन है, इसकी भी बहुत सारी रिएक्शन है, जिसमें हमेशा याद रखना पी पी टी बनेगा। ये आज के थे इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। और बताओ और कुछ हो सकता है क्या? और कुछ नहीं होगा, समझ गए। और ये हमेशा याद रखना, इसमें दो आयन एक दूसरे अपनी पोजीशन स्विच करते हैं, और यहाँ पे क्या करता है, यहाँ पे एक सिंगल आयन करता है या सिंगल एलिमेंट करता है, किसके साथ, दूसरे एलिमेंट के साथ। जो मोर रिएक्टिव है वो डिस्प्लेस करेगा वीक को, ये हमेशा याद रखना, ठीक है। आगे आएगा आपको रिएक्टिविटी सीरीज, तो उसमें समझ में जाएगा कि कौन सा मोर है और कौन सा कम है, ठीक है, ये बताऊंगा मैं, ठीक है। Thank you. ये था हमारा आज का क्वेश्चन बस। तो thank you everyone, ठीक है। आज हमने देखा था क्वेश्चन नंबर सेवन से लेके क्वेश्चन नंबर थर्टीन तक, ठीक है। आगे वाली वीडियो में हम उसके आगे का देखेंगे। होप आपने मेरे साथ करा होगा, ठीक है। हम आगे भी मिलेंगे, ठीक। याद रखना LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है।